वेलकम टो आईशा कोकिंग वर्ड, आईशा कोकिंग वर्ड मैं आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक ऐसी सूरीट रेसिपी एक ऐसा डिजर्ट जो आप मिंटों में पनाकर सर्फ कर सकते हैं वो भी बिना गैस के जलाई घर के ही रखे कुछ सामान के साथ यह डिजर्ट त अगर हम मेजरिंग करके देखें तो एक कप दूद लिया है मैंने और वजन से अगर हम देखें तो 100 ml के करीम मैंने यह दूद लिया है अभी यह शुगर पॉडर भी एड कर देते हैं 4 टेबिली स्पून चीनी को आप चाहें तो ऐसे ही आड कर दें आप चाहें तो फाइन जाधा ताइम लगेगा चीनी को गुलने में इसलिए मैंने ग्राइंड करकी चीनी ली है ताकि बहुत असानी से गुल जाए और बहुत जल्दी से बस इसको मिक्स कर लेते हैं जब भी आप फिरी हो चीनी को इस तरीके से पॉडर बना कर ले तो कोई भी रैसीपी बनानी ब और मिक्स कर लेंगे मिल्क पॉडर को आप बिल्कुल इसकित नहीं करें इस रेसीपी का ये मैन इंग्रीडियेंट है आप चाहिए मिल्क पॉडर का बड़ा डबबा लाकर रख ले या दस रुपी के पाउचीज में ये बहुत इजीली मिल जाते हैं तो दो पाउचीज के साथ गरम दूद के साथ एड़ करके रखा था गुलने के लिए ताकि ये गरम दूद में अच्छी तरह से खुल जाए ठंडे दूद में ये बहुत अच्छा नहीं आता इसका अब ये आधा टी स्पून इलाइची पॉडर भी आड़ कर देंगे बहुत अच्छी से प्रॉट भी आड़ कर देते हैं बिल्कुल ऑप्शनल है ये जो पसंद हो आपको वोट राइफ रूट इसमें आड़ करें मैं आड़ कर रही हूं चॉप्ड हुए बादाम चॉप्ड हुआ गाजू और ये पिस्ता चॉप्ड हुआ पिस्ता बहुत अच्छा लुग देता है इस रेसिपी में और ये बढ़िया सा क्रीमी टैक्चर के साथ मिल्क तयार है वैसे तो ये दूद पहले से ही इतना थंडा है फिर भी हम इस दूद को फ्रीज में रख देते हैं चुल्ड होने के लिए तब तक हम आगे का प्रोसिस कर लेते हैं अब ये मिल्क पॉडर मैं अगर आपके पास है तो इसको जरूर एड करें इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा और टेस्ट भी बहुत अच्छा आएगा और ये चार टेबलिस्पून फ्रेश क्रीम मैं इसमें एड कर रही हूं तूद की जो ठंडी मलाई होती है वही मैं ली है और अच्छे से मि बना सकते है इस तरह से अभ यह मैंने साथ आठ के करीब ब्रेट स्लाइसिज लिए है थोड़े मीडियम साइज की ही है मेरे पास स्लाइसिज आप चाहे तो बड़े वाली स्लाइसिज ले या छोटी स्लाइसिज में भी बहुत अच्छा बहुत अच्छी रैसिपी तयार आप फimento करूड है और यह आई बटन मैं उपर दिया है वहां से किलिक करेंगे तो आपको इस स्युद्न को देख सकते हैं इस ब्रैट्रम की रैसिपी भी मैं आपके साद बहुत जह्ला जल्दी करूगी मेरी रैसिपी तो तो बहुत जगा आपको दीखेगा कि मैंने डै क्य तो यह बहुत काम आता है इसको बिल्कुल वेस नहीं जाने लें और यह सारी ही ब्रेट से मैंने कॉर्नर्स को अलग कर दिया है ब्रेट स्लाइस को इस तरह से बीज से कट कर लेंगे अगर आपको और कोई शेप पसंद है तो वह शेप दे आप लेकिन इस रेसिपे में यह वा बहुत जादा मिक्स नहीं करेंगे इसको बस लाइठ हैंड ली इसको मिक्स करेंगे और ब्रेट स्लाइस पर इस तरह से स्प्रैट कर लेंगे कृम को यह अच्छे से किनारे बगारा पर ठीक तरह से स्प्रैट करेंगे और इसको रख देंगे साइट पर और दूसरा स्लाइस लेंगे उस पर भी इस तरीके से क्रीम को स्प्रैट कर लेंगे अब यह थोड़े चॉप्ट हुए जो ड्राइफ रूट थे मेरे पास इनको मैं करेंगे और दूसरे स्लाइस पर भी क्रीम स्प्रैट करेंगे और चॉप्ट हुए ड्राइफ रूट स्टप कर देंगे बस कवर कर देंगे इसको और यह पीस भी हमारा तयार है और यह लास्ट वाला भी कंप्लीट है इसी तरीके से मैंने इसको भी तयार कर लिया है और यह सारी स्लाइसिस हमारी बिल्कुल तैयार हैं और यह क्रीमी टैफ्चर वाला थंडड़ थंडा सा दूध भी हमारा एककड़ना च्लड़ क्रीमी टेक्चर वाला एकदम चिल्द दूद को हम ब्रेट स्लाइस पर इस तरीके से सर्विंग स्कून से एड़ करेंगे ठीक तरह से दूद को हम डालेंगे किनारे वगर आपर नीचे से ब्रेड भी ड्राइ नहीं रह जाएं तो इसके लिए एक बार हम इसको पलट देंगे और इस तरह से थोड़ा इस पेस में ही रखेंगे थोड़ा थोड़ा दूद इस्प्रेट करेंगे किनारे वगएरा पर ठीक तरह से जब भी कुछ मीठा खाने का मन हो तो सोचिए मत फटाफट से बनाईए घर की ही रखें कुछ सामान से इतनी भी इंग्रिडियन्ट मैंने इसमें यूज की हैं अक्सर हमारे घर पर होती ही है तो बस फटाफट से बनाए और इंजॉई करें और यह चॉप्ड हुए जो ड्राइफ रूट है वोग मैंनों उपर से स्प्रिंकल कर दिये हैं अचानक से गैस्ट के आने पर मीठा बन चयाने में तरह आला हूँ फटाफटста ही रेसिपी इजी बना सकते हैं पहले से बनाकर फ्रीज में रखें 7 फ्री हो जाए तो अब आपने मेरे चैनल को अभीतक सब्स्क्राइब नहीं किया है तो फ्लीज प्लीज लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ला इक पर ढवा रेसिपी के साथ अल्लाहफीज